आज आजी के प्रत्तर साल दर्मियान देश जिस स्तिती से गुज्रा था अंग्रेज भारत के नागरीकों के अधिकारों को कुचलने पर लगे हुए थे और उसके कारण हिंदुस्तान के नागरीकों को उसके अधिकार मिले इसके लिए लड़ना बहुत स्वाभाविक था और जरूर भी था मात्मा गांदी समय हर कोई भारत के नागरीकों को उनके अधिकार मिले इसलिए वो लड़ते रहें यह बहुत स्वाभाविक है लेकिन ये भी सही है कि मात्मा गांदे ने आजहा दी के अंदोलन में भी अधिकारों के लिए लड़ते लड़ते भी देश को कर्तब्वे के लिए तयार करने के लिए लगातार कोशिश की थी उन्होंने भारत के नागरीकों में उस बीज को बोने की लगातार कोशिश की थी कि सफाई करो, प्राउड शिक्षा करो, नारी सम्मान करो, गवरव करो, नारी को एमपावर करो, खादी पहनो, स्वदेशी का विचार, आत्मे दिर्भर भारत का विचार, कर्तमियों की तरब महत्मा गांदी लगातार देश को तैयार करते रहे, लेकिन आजादी के बाद, महत्मा गांदी नहीं जो कर्तबे के बीज बोये थे, वो आजादी के बाद वटवुष बन जाने चाहिए थे, लेकिन दुर्भागय से, शार्षन ने विवस्ता ऐसी बनी कि उसने अधिकार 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 के ही बाते करके लोगों को एक ऐसी विवस्ता में रखा कि हम है तो आपके अधिकार पूरे होंगे अच्छा होता देश आजात होने के बाद कर्तव के परबल दिया गया होता तो अधिकारों के अपने आप रक्षा होती कर्तव्य से दाइत्व का बोध होता है कर्तव्य से समाज के प्रती एक जिम्मेवारी का बोध होता है अधिकार से कभी कभी एक आचक वृत्ति प्रता होती है कि मुझे मेरा अधिकार मिलना चाहिए ये समाज को कुंठित रखने की कोशिश होती है करतब्य के भाव से सामान ये मानवी के जीवन में एक भाव होता है कि ये मेरा दायित्व है मुझे इसको निभाना है, मुझे करना है और जब मैं करतब्य का पालन करता हूँ तो अपने आप किसी के अधिकार की रक्षा हो जाती है, किसी के अधिकार का सम्मान हो जाता है, किसी के अधिकार का गवरो हो जाता है और उसके कारण करतबें भी बनते हो और अधिकार भी चलते हैं और स्वस्त समाज की रचना होती है आज आजी के अमरित महोसों में हमारे लिए बहुत आवशक हैं कि हम कर्तवियों के माध्धम से अधिकारों के रख्षा करने के रास्ते पर चल पड़े कर्तव का वो पत है, जिसमें अधिकार की गारंटी है, कर्तव का वो पत है, जो अधिकार संमान के साथ दूसरे को सुपृत करता है, उसके हग को दे देता है, और इसलिए आज जब हम सम्मिधान के दिवस को मना रहे हैं तब हमारे भीतर भी यही भाव निरंतर जगता रहे कि हम कर्तब्य पत पर चलते रहें कर्तब्य को जितनी अधिक मात्रा में निश्चा और तपस्या के साथ हम मनाएंगे हर किसी के दिकारों के रक्षा होगी और आज जादी के दिवानों ने जिन सपनों को लेकर के भारत को बनाया था उन सपनों को पुरा करने का सौभागे आज हम लोगों को मिला है हम लोगों ने मिल करके उन सपनों को पुरा करने में कोई कसर नहीं छोड़नी चाहिए